Hi friend, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए बहुत ही डिलीशियस paneer की रेसिपी लाए हैं, पनीर दो प्याजा। इसमें हम प्याज दो तरीके से काटेंगे, एक डाइसेस में और एक पतली। बहुत ही टेस्टी और यम्मी रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है। वेजिटेरियंस को paneer बहुत पसंद होती है, इसलिए वो नए नए तरीके से paneer बनाना पसंद करते हैं। paneer मैं बनाने के लिए तीन बड़ी प्याज ली है, जिसके ऊपर का पोर्शन जो बड़ा होता है उसे डाइसेस में काट लिया है और बाकी हमने पतले स्लाइस कर लिए हैं। देसी टमाटर लिए हैं। दो टेबलस्पून घी डालेंगे और एक टेबलस्पून तेल। आप चाहें तो घी में ही बना सकते हैं और चाहें तो तेल में। paneer हमने लिया है, paneer के बड़ी बड़ी स्लाइसेस हम इसके अंदर डाल देंगे। और पानी है इसलिए थोड़ा समय लगेगा, तीन मिनट। अगर आप बिना पानी की ताज़ी paneer बनाए हैं तुरंत घर में या बाज़ार से लिए हैं तो वो भी पानी में रखते हैं वेट बढ़ाने के लिए, तो आप तीन से चार मिनट आपको लो फ्लेम में इसे तलना पड़ेगा कि जब तक इसका पानी अंदर से पूरा निकल ना जाए। अब देखिए हम मसाले बनाएंगे। मसाले के लिए मैंने दो चम्मच मलाई और दो चम्मच दही ली है। इसमें हमने मिर्च डाला, हाफ टेबल स्पून मिर्च, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला और सिंपल जो करी पाउडर है वो मैंने एक चम्मच डाला। इसके अंदर हम कश्मीरी मिर्च डाल रहे हैं जो हमारे मसाले के स्वाद के बढ़ाने के साथ ही साथ इसको कलर भी देगी। और इसके अंदर हम आधा टेबल स्पून हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला फूल जाए। आप चाहें तो इस मसाले में नमक डाल सकते हैं और नहीं तो प्याज तलते समय आप नमक डाल दीजिएगा ताकि प्याज गल जाए। हमारी paneer देखिए अच्छे से तैयार हो चुकी है। फटाफट इन paneer को हम निकाल लेंगे। कुछ paneer हमने बहुत लाल गुलाबी नहीं किया है और इसमें से हमने पानी को सुखा दिया है, पर paneer को निकालने के बाद जो बड़ी साइज़ की डाइस कटी हुई प्याज है उसे हम थोड़ा भून ले रहे हैं। दो से तीन मिनट यानी थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे बाद में भी भून सकते हैं, पर पहले भून के निकाल लेना ज़्यादा आसान होता है, जिससे हमें बार-बार अलग से तेल या बर्तन भी गंदा नहीं करना पड़ता है और तेल भी हमारा ख़राब नहीं होता है। एक बार में ही हम पूरी सब्जी इसी तरह से डाइस को निकाल कर बना लेंगे। अब हमने चार से पाँच लौंग, एक बड़ी इलायची जिसे हमने टुकड़े कर दिया था, यानी उसके छिलके उतार दिए ताकि फ्लेवर जाए, और एक चम्मच हम इसमें जीरा, तीन से चार तेजपात, आप चाहें तो दालचीनी के टुकड़े भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम अपनी कटी हुई प्याज डाल लेंगे।
इसे अच्छे से भूनेंगे हम। पहले नमक डाल दे रहे हैं ताकि प्याज हमारे अच्छे से गल जाए। नमक डाल के मिक्स कर लेंगे। लो फ्लेम पे हम इसे पहले ढककर पकाएँगे। फ्लेम पहले हमने तेज रखा था, अब मैंने इसे ढक दिया। हम हरे लहसुन का यूज़ कर रहे हैं और अदरक का। आज मैंने कूटा है थोड़ा सा, क्योंकि ग्राइंडर मेरा ख़राब हो गया था तो हमने इसका पेस्ट नहीं बनाया। आज इसे कूट कर बना रहे हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर है। इसके में हमने दो मिर्ची भी डाल दी थी हरी, और फटाफट इसे हम मिला ले रहे हैं। मिलाकर फिर हमें अपने पैन को ढक देना है या कढ़ाई को जो जिसमें हम बना रहे हैं। एक से दो मिनट ढकने के बाद ये पानी छोड़ेगी लो फ्लेम पे, और इसी तरह हमने चार से पाँच मिनट पूरे अच्छे से जब प्याज भून ली, इसके बाद मिक्स किया हुआ मसाला जो फूल गया। अभी आपको येलोइश कलर लग रहा है पर बहुत ही अच्छी रंगत होगी। इसमें थोड़ा सा पानी हमने कटोरी को धुल कर डाल दिया। अब इसे ढकेंगे। जैसे जैसे ये मसाला भुनता जाएगा, कश्मीरी मिर्च का एकदम रेड कलर निखर कर आ जाएगा। अगर आप सूखे मिर्च पाउडर नहीं डालना चाहते तो अवॉइड कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है कि अगर प्याज हमारी गली है, हम और गलाना चाहते हैं और समय को बचाना है तो हम एक साइड टमाटो डाल दिए हैं, देसी टमाटर है, और इसके बाद इसमें हमने डाइसिस डाल दिया थोड़े देर बाद प्याज के ऊपर और इसे ढक दिया। लो फ्लेम में हम पकाएंगे। आपको दिख रहा है काफ़ी अच्छे से इसने अपना पानी छोड़ दिया, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से टमाटर गल गया चार से पाँच मिनट में। इसके बाद हम एक कप पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद ढककर पकाएंगे। अब आप फ्लेम को मीडियम करके पका लीजिए। जब अच्छे से आपकी सब्जी पक के तैयार हो जाए तब आप paneer डाल के अच्छे से मिक्स कीजिए और फिर इसके अंदर आप हरी धनिया डालकर इसे रोटी, पूरी, पराठा, पुलाव के साथ एंजॉय कर सकते हैं। हमने देखे अपने बगीचे की जो धनिया डाली एकदम फ्रेश और हमारी paneer सर्विंग के लिए तैयार है। देखते हैं आप इसका कलर चेंज हो गया है ना। पहले ये हल्का एकदम पीला लग रहा था पर अब बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनकर तैयार है। आपको ज़रूर पसंद आएगा। Thank you.